जो लोग ये बोलते हैं कि एलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन में कोई घपला नहीं हो सकता उसमें कोई बायफ नहीं हो सकती वो निश्बक सुरूप के काम करती है उन लोगों के लिए मैं बताना चाहता हूं कि यह electric voting machine जो मैंने बनाई है, इसमें आप किसने भी तरह की, कैसी भी तरह की आप voting कर लीजिए, आज में mock test करिए, demo करिए, कुछ भी करिए, लेकिन finally जब आप इसका result देखोगे, भले ही आप इसको off करके, इसका power off करके, आप इसको strong room में या कहीं पर भी इसको रख दीजिए, उसके बाद भी इसका जो result है वो आपको बदला हुआ मिलेगा, मैं challenge करता हूँ जितने भी technical संस्थाएं हैं, या फिर जो technical लोग हैं, जो ये बोलते हैं कि voting machine में घपला नहीं हो सकता, ये बिल्कुल निस्पर सुरूशते काम कर सकते हैं, मैं उनको आमंतरित करता हूँ अप आपको ये भी दिखाई देगी कि आपने किसका बटन पर दबाया है, आप कोई भी बटन दबाईए, मतदातों को दिखेगा कि machine बिल्कुल ठीक काम कर रही है, मैं जिस पार्टी का बटन दबा रहा हूँ, वोई पार्टी इसमें नजार आ रही है, ठीक है, देखिए, इसमें कोडिंग की है, आप मैं इसको result देखूँगा, result देखने के बाद मैं इसको बंद करके रख दूँगा, रखने के बाद जब फाइनली जब counting होईगी, और जब आप मैं इसमें result देखूँगा, वो result कैसे बदल गया, हालग कि मैंने machine को power off करके भी रख दिया था, उस इसमें software लिख दोगे, यह machine वैसे ही काम करीगी दोस्तों, और मैं आम मंतरित करता हूँ सभी लोगों को, आप आओ इसमें demo लेके देखिए, और आपको पूरा विश्वास हो जाएगा कि जो electronics जो voting machine है, वो हर तरीके से काम कर सकती है, जैसा हम उसमें software लिख देंगे, वैसा काम कर सकती है, दिन के हिसाब से काम कर सकती है, तारिक के हिसाब से काम कर सकती है, मोग टेस्ट में बिल्कूर ठीक काम करकर दिखाएगी, लेकिन election के time पे result बदल देगी, यह मैं आपको proof के साथ बोल रहा हूँ, यह जेता जाक्ता एक proof है, आप इस पे testing कर सकते हैं, ठीक है, तो friends, मैं सभी लोगों को अमंतिर्ट करता हूँ, और जो भी जिनको भी शंका है कि यह इस तरी के machine नहीं बन सकती है, तो यह बात गलत है, इस तरी के machine बन सकती है, मैंने इसको 15 य 20 दिन में लगातर महनत करके बनाया है, आज मैं थोड़ा लेट हो गया इसको बनाने में, को मेरे पास समय नहीं था तो, लेकिन फिर भी मैंने इसको जिल लिल दी machine बनाया, लेकिन अब थोड़ा दिर में result आ जाएगा, लेकिन फिर भी लोगों को यह बताना जरूरी है कि electric voting machine का चुनावों में उप्योग, बहुत ही, मतलब संधे वाला होता है, इस पे विस्वाफ न नहीं किया जा सकता किसी भी एंगल से, मैं यह चैलेंज करता हूँ, और चैलेंज के साथ साथ मुझे पूरा confidence है अपने उपर कि यह machine जो भी आप इसको testing करके देखना चाहते हो, आप देखिए, और आपने मुझे गलत प्रूव कर दिया कि यह machine गलत है, यह machine नहीं बन सकती है, तो मैं उनको चैलेंज करता हूँ, कि आप मेरे को कुछ भी दंद दे जीजिए, मेरे को कुछ भी punishment दे दीजिए, ठीक है, मैं उसको accept करूँगा, लेकिन मैं यह accept नहीं कर सकता कि electric voting machine, जो electronics और software पर चलती है, वो machine अनबाइफ तरीके से काम कर सकते है, मैं इसा बिलकुल unit है, इसके अंदर RTC, real time clock लगा हुआ है, जो machine में time चलता रहता है, इस machine के अंदर, आप इसको बंद भी कर दोगे ना, फिर भी time चलता रहता है, और जब आप इसको counting लिए जब दुबारा चलाओगे तो वो पूरा result को बदल देगी, ठीक है दोस्तों, तो मैं आपसे प्रा दोस्तों, technology को जानिए, सचित रहिए और चीजों को समझिए